Moment of inertia of a rectangular lamina. एक रेक्टेंगुलर प्लेट को बच्चों हम लोग फिजिक्स की लैंग्वेज में रेक्टेंगुलर लैमिना भी कह सकते हैं। ये लीजिए एक रेक्टेंगुलर लैमिना आपके पास में है, कुछ इस तरह से एक सॉलिड है, एक सॉलिड प्लेट है। आ, और इस लैमिना का बच्चों, इस रेक्टेंगुलर प्लेट का हमें एम आई कैलकुलेट करना, जबकि ये गिवन है बच्चों की इसका मास है कैपिटल एम, इसकी जो लेंथ दे रखी है बच्चों वो दे रखी है एल, और इसकी जो ब्रेड्थ दे रखी है बच्चों वो है बी। सपोज कर लीजिए कि इसकी लेंथ आपको दे रखी है एल है, इसकी जो ब्रेड्थ है बच्चों वो बी है, और इसका मास है बच्चों कैपिटल एम। हमें इसका एम आई कैलकुलेट करना है अबाउट डिफरेंट डिफरेंट एक्सिस। एक एक्सिस में बच्चों जो है वो ऐसे लेता हूँ जो आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से। आ, ये जो एक्सिस आपको दिखाई दे रही है बच्चों वो इसको आ, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करिए। It is dividing it into two equal parts. इसे दो बराबर भागों में डिवाइड करिए। मतलब कहने का मतलब ये है कि बच्चों ये जो एक्सिस है ये इसके सेंटर से जा रही है। This axis is passing through its centre. ये जो एक्सिस है बच्चों वो उसके सेंटर से जा रही है, उसके केंद्र से जा रही है। आपको इस एक्सिस ओ ओ डैश के अबाउट बच्चों इसका एम आई कैलकुलेट करना। You need to calculate its M I about this axis O O dash. तो देखिए साहब हम कैसे कर सकते हैं। देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पर भी वही बात है बच्चों की डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स जो है बच्चों वो एक्सिस से डिफरेंट डिस्टेंस पर है। भाई कोई पार्टिकल ऐसा है जो इसके पास में है, तो कोई ऐसा है जो दूर है, तो कोई ऐसा है तो कुछ और दूर है। ऐसा ही बच्चों कुछ कोई पार्टिकल यहाँ पर है तो कोई पार्टिकल यहाँ पर है, तो कोई पार्टिकल यहाँ पर है, तो कोई पार्टिकल यहाँ पर है। So different particles are located at different distance. भिन्न भिन्न कणों की बच्चों दूरियाँ भिन्न भिन्न होंगी, कोई दूर होगा, कोई पास में होगा, कोई बहुत पास में होगा, कुछ दूर होगा। इस तरह से बच्चों obviously this rod is made of n number of particles, you can say infinite number और अनकाउंटेबल नंबर ऑफ पार्टिकल्स से मिलकर ये रॉड अब बनी है। तो अब हम क्या करें बच्चों, फिर वही काम करेंगे, इस पर एक छोटा सा पार्ट हम लोग कंसीडर करेंगे, जैसा हमने अभी thin rod के लिए किया था, एक छोटा सा पार्ट कंसीडर करेंगे, इसका एम आई निकालेंगे, फिर पूरी पूरी की पूरी प्लेट का निकालेंगे। पर यहाँ पर क्या होगा बच्चों, अगर हम एक छोटे से पॉइंट का निकालेंगे तो हम काम वैसा कर सकते हैं जैसा हमने रॉड में किया, लेकिन वो थोड़ा सा हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। एक्चुअली इसमें क्या होगा कि अगर आप डिफरेंट पार्टिकल्स लेंगे तो अभी जैसे आपको क्या होगा, पार्टिकल आपको केवल ऐसे ऐसे ही नहीं लेने कि आपने एक पार्टिकल यहाँ पे लिया, एक पार्टिकल यहाँ पे लिया, एक पार्टिकल यहाँ पे लिया, एक पार्टिकल आपने यहाँ पे लिया, आपको ये तो लेना ही लेना है, प्लस ये पा-, आपने पार्टिकल यहाँ पर लिया तो आपको पार्टिकल यहाँ भी लेना है, आपको पार्टिकल यहाँ भी लेना है, एवरीवेयर। जैसे अभी thin rod थी बच्चों, तो thin rod में क्या पंगा था, thin rod में अभी आपने एक पार्टिकल यहाँ लिया, फिर यहाँ लिया, भाई ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, इस तरह से आप लेते जा रहे थे। लेकिन अभी यहाँ पर क्या है, एक पार्टिकल आपने यहाँ एज्यूम करा तो दूसरा पार्टिकल आपने यहाँ एज्यूम किया, तो तीसरा पार्टिकल आपने यहाँ एज्यूम किया, तो चौथा पार्टिकल आपने यहाँ एज्यूम किया। आपको यहाँ पर भी तो एज्यूम करना है सब जगह, because particles जो है बच्चों they are not distributed along the length only, they are distributed in the entire area. पूरे एरिया में वो पार्टिकल्स फैले हुए हैं बच्चों। तो इसीलिए क्या होगा, या तो आप ऐसे अगर एक पार्टिकल लेकर करेंगे तो आपको यहाँ से यहाँ तक भी इंटीग्रेट करना पड़ेगा और यहाँ से लेके यहाँ तक भी इंटीग्रेट करना पड़ेगा, दो दो बार आपको करना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा बच्चों, इसमें डबल इंटीग्रेशन हो जाएगा, डबल इंटीग्रेशन हो जाएगा। वो थोड़ा सा आप लोगों के लिए हो सकता है कॉम्प्लिकेटेड जाए रिलेटिवली, बहुत ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स काम नहीं है ऐसा। Double integration is a very common thing in physics, but मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, एक पार्टिकल आपने यहाँ लिया, यहाँ लिया, यहाँ लिया, इस तरह से आप पार्टिकल्स ले रहे हैं, बट पार्टिकल्स केवल ऐसे ऐसे ही नहीं लेने, पार्टिकल्स आपको बच्चों पूरे एरिया में लेने हैं। तो जब पूरे एरिया में लेने हैं बच्चों, तो उस केस में आपको डबल इंटीग्रेशन करना पड़ेगा और दो बार इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, दो बार लिमिट लगाना पड़ेगी, जो थोड़ा सा किसी किसी को अनोइंग सा फील होता है। इसलिए मैं इसको थोड़ा सा आसान किए देता हूं। हम लोग एक काम करते हैं बच्चों, हमें ये इंटीग्रेशन करना क्यों पड़ रहा है, हमें ये इंटीग्रेशन इसलिए करना पड़ रहा है because different particles are located at different distance. अलग अलग पार्टिकल के डिफरेंस जो डिस्टेंस है बच्चों वो डिफरेंट है। So let me do one thing, मैं एक काम करता हूँ बच्चों, यहाँ पर एक छोटी सी, एक बिल्कुल पतली सी बच्चों इस तरह की एक स्ट्रिप ले लेता हूँ मैं। I am taking a very thin strip. ये लीजिए, मैंने एक बहुत पतली सी बच्चों यहाँ पर एक स्ट्रिप ले ली, एक बहुत ही पतली सी स्ट्रिप, ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इस तरह की एक पतली सी स्ट्रिप आपने ले ली। यहाँ से सपोज कीजिए वाई डिस्टेंस पर एक बहुत पतली सी, मैं डायग्राम को थोड़ा सा और बड़ा किए देता हूँ ताकि आपको देखने में, समझने में और ऑब्वियसली मुझे समझाने में भी आसानी रहे। ये लीजिए आपकी रॉड थी। अब ये जो थी बच्चों ये इसकी एक्सेस थी, ये उसकी एक्सेस थी बच्चों। और यहाँ पर जो है साहब मैंने ऐसा छोटा सा पतला सा बच्चों पार्ट कंसीडर किया। ये लीजिए, मैंने इस तरह का एक पतला सा पार्ट कंसीडर किया, ये लीजिए, और इसकी डिस्टेंस मैंने बच्चों ले ली y, और ये जो पतला सा पार्ट मैंने एज्यूम किया बच्चों, इसकी थिकनेस मैंने सपोज कर ली dy। ये जो है बच्चों इस पार्ट की थिकनेस, ये कितनी डिस्टेंस है, ये जो मैंने पतली सी एक ऐसी रॉड ली, एक ऐसी रॉड ले ली मैंने जिसकी इस एक्सिस से डिस्टेंस है y और इसकी थिकनेस कितनी dy। अब ऐसा कर लेने से क्या होगा, ऐसा कर लेने से ये होगा कि रॉड के जितने भी पार्टिकल्स होंगे, all these particles of rod are at equal distance from the axis about which you want to find out M I. भाई किसी भी पॉइंट मास का moment of inertia होता है एम आर स्क्वायर। अब इस रॉड पर जितने भी पार्टिकल्स आपको दिखाई दे रहे हैं बच्चों, all those particle which are lying over this rod are distance y away from the given axis about which you need to find out mi. Let me suppose this axis OO dash, generally हम लोग OO dash उसको रिप्रेजेंट करते हुए आ रहे हैं।
तो बच्चों ये जो है, अब रॉड पर जितने भी पार्टिकल्स होंगे उन सभी की विशेषता ये होगी कि वो सभी के सभी बच्चों इस रॉड से वाई डिस्टेंस पर ही होंगे। अगर सबकी डिस्टेंस सेम है, देखिए बात ये नहीं कि वो पॉइंट मास हो, बात ये कि वो जो मास है उसकी एक्सिस से डिस्टेंस आर होना चाहिए, तब उसका moment of inertia M R square होता है। अब आ, अगर मान लीजिए यहाँ पर जितने भी पार्टिकल्स हैं, again this rod is composed of infinite number of particle, rod itself, lamina तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल से मिलकर बनी है, लेकिन रॉड भी तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल से मिलकर बनी है, रॉड भी तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल से मिलकर बनी है। पर यहाँ एक अच्छी बात हमारे साथ में यह है कि वो जितने भी पार्टिकल्स हैं रॉड पर, उन सभी की इस एक्सिस से डिस्टेंस वाई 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 ही आ रही है। उन सभी के बच्चों इस अक्ष से जो दूरी आ रही है वो आ रही है वाई आ रही है। सो अब बच्चों यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे बढ़ें और देखें। पहली बात तो यहाँ पर ये बच्चों की अगर आप इस रॉड का एरिया देखें तो वो लेंथ इनटू ब्रेड्थ है। तो एल बी एरिया का मास कितना बच्चों, एल बी एरिया का मास है एम, एल बी एरिया का मास है एम, तो यूनिट एरिया का मास, और यूनिट एरिया का मास होगा बच्चों M upon L B equals to बच्चों कितना, सिग्मा। आई रिपीट बच्चों, एल बी एरिया का मास कितना, एम, एल बी एरिया का मास है एम, तो यूनिट एरिया का मास कितना होगा बच्चों, और यूनिट एरिया का मास होगा M upon L B, and let me suppose वो उसे हमने मान लिया सिग्मा। जैसे बच्चों लीनियर मास डेंसिटी को हम लोग लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं, वैसे ये हमारे पास में जो है बच्चों this is areal mass density. ये कौन सी मास डेंसिटी हो जाएगी बच्चों, this is areal mass density, यानी कि क्षेत्रीय द्रव्यमान घनत्व। एल बी एरिया का मास एम, तो यूनिट एरिया का मास बच्चों M upon L B, let me suppose this equals to sigma. So ये इतना आ गया बच्चों। तो ये जो रॉड आपने ली है बच्चों, ये जो शेडेड रीजन आपने लिया है, इसका मास क्या होगा बच्चों? इसका मास अगर मैं देखूं, ये जो शेडेड रीजन मैंने लिया है या जो शेडेड रॉड मैंने लिया है बच्चों, इसका मास क्या होगा? इसका मास होगा, मैंने सपोज कर लीजिए इसका मास मैंने डी एम सपोज कर लिया, let me suppose its mass is D M, which would be equals to mass per unit area into इसका एरिया। सपोज कर लीजिए भाई एरिया को आप लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं, मैंने माना कि इस शेडेड एरिया का, ये जो शेडेड एरिया है मैंने वो सपोज कर लिया वो है डी ए, मैंने मान लिया कि वो जो शेडेड एरिया बच्चों वो है डी ए, तो उसका मास क्या हो जाएगा, sigma into D A, unit area का मास सिग्मा, तो डी ए एरिया का मास सिग्मा डी ए। और इस तरीके से बच्चों ये सिग्मा की वैल्यू कितनी है, सिग्मा की वैल्यू है एम अपॉन एल बी, और डी ए की वैल्यू जहां तक है बच्चों, इस रॉड का एरिया अगर आप देखें तो देखिए इसकी लेंथ कितनी बच्चों, एल है, इसकी लेंथ है एल और इसकी थिकनेस है डी वाई। तो एरिया कितना होता है बच्चों, एरिया होता है लेंथ इनटू विड्थ या लेंथ इनटू ब्रेड्थ, ऑब्वियस सी बात है ना भाई। ये जो रॉड है इस रॉड की लेंथ कितनी, एल, और इसकी थिकनेस कितनी ली गई है, डी वाई, तो इसका एरिया हो जाएगा बच्चों length into thickness, length into area breadth, एल से एल क्या हो गया बच्चों, कैंसिल, एम से एम कैंसिल हो गया, एम डी वाई अपॉन कितना बच्चों, बी, ये इतना मास आ गया बच्चों। एल बी एरिया का मास एम तो यूनिट एरिया का मास इतना जिसे मैंने सपोज किया सिग्मा। अब शेडेड रॉड जो है बच्चों उसका मास कितना, यूनिट एरिया का मास सिग्मा है बच्चों, तो इतने एरिया का mass sigma into D A, और, अ, डी ए की वैल्यू बच्चों लेंथ इंटू ब्रेड्थ, इस तरीके से इतने पार्ट का मास आ गया। अब इतने पार्ट का मास आ गया बच्चों, तो इतने पार्ट का moment of inertia क्या होगा, इतने पार्ट का moment of inertia होगा बच्चों D M into Y square. ये कितना होगा बच्चों, D M into Y square. क्यों भाई, अ, ये जो रॉड है इसका मास है डी एम और इसकी डिस्टेंस कितनी है वाई, तो इतने पार्ट का जो moment of inertia आएगा बच्चों वो आएगा कितना, D M into R square. मुद्दे की बात मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, बात ये नहीं है कि moment of inertia M into R square केवल किसी पॉइंट मास का है। वो बात अगर पूरा का पूरा मास एम एक्सिस से आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है बच्चों, जो आपने रेडियस ऑफ जायरेशन का फंडा देखा कि मासेस बिखरे पड़े, if those masses are collected together, एक जगह पे उनको ले जाके रख दिया जाए, तो उसमें जो moment of inertia आएगा बच्चों, उसमें जो moment of inertia आएगा, आ, वो होगा कितना, एम इंटू के स्क्वायर। वही वाला फंडा यहाँ पर कि ये जो रॉड, ऑफ कोर्स रॉड पर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल्स रखें, पर फॉर्चुनेटली वो सभी पार्टिकल्स की उस एक्सिस से डिस्टेंस वाई है, सो उनका moment of inertia D M into Y square हो जाएगा। और डी एम की वैल्यू कितनी बच्चों, डी एम की वैल्यू यहाँ पर आएगी M D Y upon B square और इंटू में कितना बच्चों, ये वाई स्क्वायर, ये सॉरी अपॉन बी है, बी स्क्वायर नहीं था, मैंने थोड़ा सा गलत कर दिया बच्चों। ये डी एम की वैल्यू, एक सेकंड मैं इसे यहाँ पर डी एम की वैल्यू कितनी है बच्चों, डी एम की वैल्यू है M into D Y upon B into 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 कितना बच्चों, Y square. So this is the moment of inertia of, uh, rod. ये जो आपने जो रॉड ली है बच्चों, जो शेडेड रॉड है, ये उसका moment of inertia है। This is the moment of inertia of the shaded rod. अब पूरी लैमिना का moment of inertia अगर मुझे कैलकुलेट करना है क्या है बच्चों, तो that would be integrand of, uh, D I. मुझे इसका डी आई छोटे छोटे moment of inertia निकालूंगा भाई। मैं यहाँ पे क्या करूंगा, जैसे ये हमारे पास में लैमिना थी तो लैमिना में एक पतली सी स्ट्रिप मैं यहाँ पर लूँगा, फिर एक स्ट्रिप यहाँ पर लूँगा, फिर एक पतली सी स्ट्रिप मैं यहाँ पर लूँगा, और फिर बच्चों मैं फाइनली चलते चलते यहाँ से यहाँ तक आ जाऊँगा। भाई मैंने पहले इस लैमिना का निकाला, पहले मैंने इस रॉड का निकाला, फिर इस रॉड का, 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 और इस तरीके से आप जो है बच्चों आप इसे कहाँ से कहाँ तक कर लेंगे। आ, भाई आप सबसे पहली जो आपकी रॉड एज्यूम करेंगे, सबसे पहली जो रॉड आप एज्यूम करेंगे बच्चों वो यहाँ पर लेंगे, कहीं यहाँ पर लेंगे, और फाइनली जो रॉड लेंगे आप वो यहाँ पर लेंगे। सो लिमिट कहाँ से कहाँ तक चलेगी बच्चों, ये देखिए, टोटल इसकी थिकनेस कितनी थी बी, तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों ये जो डिस्टेंस आएगी this would be B over two. So limit would range from minus B by two to plus B by two. Limit जो चलेगी बच्चों वो यहाँ से यहाँ तक, अर्थात कि माइनस बी बाय टू से प्लस बी बाय टू के बीच होगी।
और ये बच्चों m हो गया, ये y स्क्वायर हो गया, अपॉन b हो गया, इंटीग्रेशन कुछ ऐसा आ जाएगा। I will start from here and will reach to here. I will start from here and will reach to here. अब जब मैं यहाँ रहूँगा तो, अ, ये कितना रहेगा बच्चों, b by two, और ये भी कितना b by two. अच्छा, ऊपर वाला अगर प्लस है तो नीचे वाला ऑब्वियसली माइनस हो जाएगा, या नीचे वाला अगर माइनस है तो ऊपर वाला प्लस हो जाएगा, जो मर्जी आप कह लीजिए। अ, एनीवेज, अब ये, ये, ये क्या हो गया बच्चों, अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो m और b जो है बच्चों वो कांस्टेंट है, m और b जो है बच्चों वो कांस्टेंट है। हम्म, एक सेकेंड, m और b बिल्कुल कांस्टेंट है, सही बात है। और y स्क्वायर जो है बच्चों that is a variable, so this is from minus b by two to plus b by two. ये माइनस बी बाय टू से प्लस बी बाय टू के बीच होगा बच्चों। और, अ, यहाँ पर ये वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर बच्चों डी वाई। अब यहाँ इसको आप सॉल्व कीजिए बच्चों, m ओवर बी हो गया और, अ, वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन बच्चों ऑब्वियसली y क्यूब ओवर थ्री होगा, और limit would range from minus b by two to plus b by two. बच्चों जो लिमिट आएगी वो माइनस बी बाय टू से प्लस बी बाय टू के बीच आ जाएगी, और वाई क्यूब स्क्वायर का integration y cube by three आएगा। तो m over three b, m over three b और वाई क्यूब की जगह पर आप क्या रखेंगे बच्चों, वाई क्यूब की जगह आप रखेंगे बी बाय टू का क्यूब, और इधर रखेंगे बच्चों माइनस बी बाय टू का क्यूब, और ये लीजिए साहब कुछ ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पर बच्चों हो जाएगा m ओवर थ्री बी और इसका क्यूब करेंगे बच्चों, this is b cube over eight और माइनस माइनस प्लस बच्चों b cube by eight. Hope आपको बात समझ में आई है बच्चों। माइनस का क्यूब माइनस होता है, लेकिन आगे भी माइनस आ जाने से वो प्लस हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा। और इस तरीके से दिस वुड आप, आप सॉल्व कर लीजिए, इत्मीनान से इसको सॉल्व करके देखिए बच्चों, this you will find is equal to M B square over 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 twelve, four three ज़ा twelve. So this is the moment of inertia. This is the moment of inertia of this, uh, uh, lamina of this plate about the axis O, O dash. तो ये हमारे पास में बच्चों कुछ इस तरह से आया। आई रिपीट, आई रिपीट बच्चों, देखिए हमारे पास में क्या है यहाँ पर, ऑफ कोर्स रॉड पर, भाई पिछली बार क्या था, पिछली बार एक thin rod थी तो जितने भी पार्टिकल्स थे बच्चों वो अलोंग द लेंथ थे, वो अलोंग द लेंथ थे। लेकिन यहाँ पर पार्टिकल बच्चों, अ, केवल ऐसे नहीं कि चलिए ऐसे ऐसे रखे हैं, पार्टिकल्स तो बच्चों हर जगह पर बिखरे पड़े हैं, ऐसे भी रखे हैं, ऐसे भी रखे हैं। सो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, या तो फिर मैं, अ, इसे जो है एक पॉइंट मास ले लूँ और फिर मैं यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक ऐसा पूरा इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो बच्चों वो डबल इंटीग्रेशन वाला काम हो जाएगा, वो थोड़ा थोड़ा किसी किसी को कॉम्प्लेक्स जाता है, इसलिए मैं अभी उस बारे में बात नहीं करता। आसानी से हम दूसरे तरीके से कर सकते हैं। हमने एक इस पर रॉड ले ली और रॉड ले ली बच्चों, तो हम क्या करेंगे, आ, जो साहब रॉड ले ली मैंने इस तरह की, मैंने वाई डिस्टेंस पर एक रॉड ले ली बच्चों, बहुत छोटी थिकनेस डी वाई की, अनंत रूप से सूक्ष्म थिकनेस की बच्चों। सो एल बी एरिया का मास एम, तो यूनिट एरिया का मास होगा बच्चों इतना, जिसे हमने सपोज कर लिया सिग्मा। अब शेडेड रॉड का मास क्या होगा बच्चों, mass per unit area into उसका area, mass per unit area into उसका एरिया, और इसका एरिया बच्चों ये है, एल से एल कैंसिल हो गया, ये आ गया। अब इतनी सी रॉड का जो moment of inertia होगा बच्चों वो होगा उसका मास इंटू वाई स्क्वायर, भाई उसकी डिस्टेंस कितनी है एक्सिस से, वाई स्क्वायर, वाई है तो कुछ इतना हो जाएगा। और बच्चों मैं ऐसी रॉड यहाँ से लेके यहाँ तक जाऊंगा, माइनस बी बाय टू से प्लस बी बाय टू या फिर प्लस बी बाय टू से माइनस बी बाय टू, बात एक ही है बच्चों। कुल मिलाकर आपके पास में आपको मैग्नीट्यूड देखना है तो लिमिट प्लेस करने के बाद simply M B square by twelve आ गया। होप आपको ये बात समझ में आई है बच्चों, आप इसे पूरी तरह से कॉपी कर लीजिएगा। और अब एक काम कीजिए बच्चों, ये ही मैं रेक्टेंगुलर लैमिना लेता हूं, taking the same rectangular lamina, और जो लैमिना है बच्चों उसकी लेंथ एल है, मास एम है और मास एम है, ब्रेड्थ बी है। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, you determine M I about this axis, about this axis and let us name this axis now A A dash. अभी इस एक्सिस के अबाउट इसका एम आई कैलकुलेट कीजिए बच्चों। इस एक्सिस की विशेषता ये है कि ये इसके मिड पॉइंट से, इसके केंद्रीय बिंदु से पास हो रही है बच्चों, और बिल्कुल यूनिफॉर्म थिकनेस की, इसलिए इसका जो ज्योमेट्रिकल सेंटर होगा वही इसका सेंटर ऑफ मास भी होगा, ये आप जानते हैं। So you people determine M I about this axis. आप इस एक्सिस के अबाउट बच्चों इसका एम आई कैलकुलेट करने का कष्ट करें, पॉज करके आप स्वयं करें बच्चों इस बार। अब जब आप यहाँ पर ये काम करेंगे तो बच्चों फिर वही बात होगी कि ऑफ कोर्स रॉड प्लेट पर पार्टिकल यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है। भाई पार्टिकल केवल यहाँ से यहाँ तक ही नहीं है, पार्टिकल यहाँ भी रखे हैं, पार्टिकल्स यहाँ भी रखे हैं, पार्टिकल्स यहाँ भी रखे हैं, पार्टिकल्स यहाँ भी रखे हैं। पार्टिकल तो बच्चों हर जगह रखे हैं, पार्टिकल कोई एक जगह नहीं रखे कि केवल यहाँ से यहाँ ही रखें। पार्टिकल तो ऐसे भी रखे हैं, पार्टिकल ऐसे भी रखे हैं, पार्टिकल ऐसे भी रखे हैं, हर जगह रखे हैं। सो बच्चों ऐसे केस में क्या होगा, फिर वही बात होगी कि आपको द्विसमाकलन यानी कि डबल इंटीग्रेशन का यूज करना पड़ेगा। रैदर हम लोग वही फंडा लगाएं जो थोड़ी देर पहले हमने लगाया था बच्चों, कि हम एक काम करते हैं, ये हमारे पास में रेक्टेंगुलर लैमिना है, this is the rectangular lamina and about this axis I want to find out its M I. I will do one thing बच्चों, मैं ऐसी पतली सी प्लेट, एक पतली सी रॉड ले लेता हूँ, मैं एक ऐसी पतली सी रॉड लेता हूँ बच्चों जिसकी इस एक्सिस से डिस्टेंस है एक्स और ये जो थिकनेस है बच्चों वो है डी एक्स। ये डिस्टेंस मैंने कितनी सपोज कर ली एक्स, और ये थिकनेस कितनी सपोज कर ली डी एक्स, भाई ऐसी। और ऑब्वियस सी बात है इस रॉड की जो ब्रेड्थ होगी बच्चों वो बी होगी, इस रॉड की ब्रेड्थ जो होगी बच्चों वो बी होगी। इनफैक्ट इस बार ब्रेड्थ नहीं, इस बार लेंथ हो जाएगी वो उसकी, आ, क्योंकि लैमिना की ब्रेड्थ बी थी और ये बी हो गया बच्चों और ये डी एक्स हो गया। अब फिर वही बात करते हैं बच्चों, एल बी एरिया का मास कितना बच्चों एम, एल बी एरिया का मास एम, तो यूनिट एरिया का मास होगा इतना, होगा इतना। भाई आप फिर से देखिए एल बी एरिया, भाई लामिना का जो एरिया होगा वो लेंथ इंटू ब्रेड्थ होगा। एल बी एरिया का मास है बच्चों एम, तो यूनिट एरिया का मास एम बाय एल बी हो गया। और शेडेड रॉड का जो मास होगा बच्चों, उस शेडेड रॉड का मास मैंने डी एम सपोज कर लिया, which would be equals to बच्चों mass per unit area into area. भाई यूनिट एरिया का मास सिग्मा, तो उतने एरिया का मास जो होगा बच्चों, उतने एरिया का जो मास होगा वो होगा उस, उस mass per unit area into उसका area. And here sigma is equals to बच्चों एम ओवर एल बी, भाई एल बी। और रही बात डी ए की, इसके एरिया के बारे में बात करें तो इसका एरिया होगा बच्चों बी इंटू डी एक्स। इसका जो एरिया होगा बच्चों वो कितना होगा, बी इंटू डी एक्स होगा। भाई कैसे, इसकी लेंथ है बी, इसकी थिकनेस है डी एक्स, तो इसका मास जो होगा बच्चों वो लेंथ इंटू ब्रेड्थ होगा। है भाई एक सिंपल सी बात है कि एरिया अगर देखें तो वो रेक्टेंगल बन रहा है चूंकि, सो उसका एरिया हो जाएगा बच्चों इतना। अभी बी से बी क्या हो गया बच्चों, cancel. Solving this will give us M over L into d x. ये लीजिए साहब, ये कुछ आपके पास में आ गया M upon L d x, कुछ ये रहा। और moment of inertia of shaded rod अगर निकालें बच्चों तो इतनी। अब यहाँ पर क्या है बच्चों, इस rod, again this rod is made of n number of particles, rod पर बच्चों एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, but fortunately all of those particles are equidistant x from the axis about which you want to find out M I. जिस एक्सिस के अबाउट आपको एम आई कैलकुलेट करना बच्चों, उस एक्सिस से इन रॉड पर तमाम पार्टिकल्स के डिस्टेंस सेम है। सो बच्चों जो नेट moment of inertia होगा, उ-, उसका जो moment of inertia होगा वो D M into x square होगा। Here distance is x, so उसका moment of inertia D M into x square, और डी एम की वैल्यू कितनी बच्चों, M over L D x ये होगा, इंटू कितना बच्चों, इंटू एक्स स्क्वायर। और यहाँ पर लिमिट कहाँ से कहाँ तक, ये एक सेकंड, एक सेकंड, ये तो डी एम की वैल्यू आई है ना, डी एम की वैल्यू इतनी आ गई, ये लीजिए, ये तो डी एम की वैल्यू जो आपके पास में आई, आ, वो कितनी आई बच्चों, डी एम की वैल्यू आ गई M upon L into d x into x square, इतना आ गया। अब आपको पूरे का moment of inertia निकालना है, तो पूरे का moment of inertia क्या होगा बच्चों, अब पूरे का moment of inertia आई जो होगा बच्चों, that would be integration of d I, वो इंटीग्रेशन ऑफ डी आई होगा बच्चों। और ये लीजिए साहब, ये M upon L x square d x, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक चल रही है बच्चों, इस बार क्या होगा, इस बार अगर आप देखें तो आप ऐसी एक रॉड यहाँ पर लेंगे, फिर यहाँ पर लेंगे, फिर यहाँ पर लेंगे, और ऐसे चलते चलते बच्चों यहाँ पर लेंगे। तो जब आप पहली रॉड यहाँ पर लेंगे तो वो डिस्टेंस होगी एल बाय टू, और इधर लेंगे बच्चों तो वो हो जाएगी प्लस एल बाय टू। भाई इधर लेंगे माइनस, उधर जाके प्लस, और इधर प्लस तो उधर जाकर माइनस, सिंपल। सो बच्चों यहाँ लिमिट रहेगी माइनस एल बाय टू से उधर लिमिट रहेगी बच्चों प्लस एल बाय टू। यहाँ limit minus L by two है, यहाँ पर लिमिट प्लस एल बाय टू है। और इस तरीके से बच्चों this would be giving us M over L, x square का इंटीग्रेशन बच्चों x cube by three, limit minus L by two से प्लस एल बाय टू।
और ये हो गया बच्चों एम ओवर एल। और एक्स क्यूब बाय थ्री कितना होगा बच्चों, एक्स क्यूब बाय थ्री जो होगा आ, उसमें लिमिट पुट करनी रहेगी आपको सिंपली। अभी बच्चों यहाँ पर x की जगह आप पहले प्लेस करेंगे l बाय टू उसका क्यूब, फिर x की जगह पर माइनस एल बाय टू और उसका क्यूब। और अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं बच्चों, not a very complex kind of thing for you people. आप सिंपली इसको सॉल्व करेंगे बच्चों, यू विल फाइंड इसकी जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है बच्चों कितनी, M L square upon three upon twelve sorry. So इस तरीके से बच्चों हमारे पास में इसका एम आई आ गया, M L square by twelve. तो आप देखिए बच्चों इस बार आप अगर आप इसको याद करना चाहें तो आप देखिए इस बार आपने किसको डिवाइड किया बच्चों, इस बार आपने लेंथ एल को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है ना, लेंथ एल को दो पार्ट्स में डिवाइड किया तो एम आई आया बच्चों M L square by twelve. और पिछली बार बच्चों हमने बी को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था तो moment of inertia आया था बच्चों M B square over twelve. I repeat, इस बार आपने लेंथ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, लेंथ आधी उधर आधी इधर, तो M L square by twelve. और पिछली बार ब्रेड्थ को डिवाइड किया था तो M B square by twelve. जिसको आप डिवाइड कर रहे हो आप सिंपली यूं याद रख लो कि आप एल को डिवाइड करोगे तो एल स्क्वायर करोगे और बी को करोगे तो बी स्क्वायर करोगे, और एम बाय ट्वेल्व तो दोनों में कॉमन क्वांटिटी आ रही है। तो बच्चों यहाँ हम लोगों ने जो है एक रॉड इस पे एज्यूम कर ली और उसके बाद में हमने इसका एम आई कैलकुलेट करा। पॉइंट मास लेकर कर सकते थे पर वो थोड़ा सा पेचीदा हो सकता था और किसी किसी को जटिल जाता, इसलिए मैंने अभी उसके ऊपर काम नहीं करा है। और एक आसान बात मैं बताता हूं बच्चों, सिंपल सी बात ये होती है कि जिस शेप की आपको बॉडी दे रखी है आप उस पर जो छोटा पार्ट कंसीडर करते हो वो भी उसी शेप का कंसीडर करो, आपका काम सरलता से हो जाएगा। आई रिपीट, मैंने क्या बोला, देखिए पिछली बार रॉड थी तो रॉड को आप पार्ट्स में डिवाइड कर रहे थे, तो रॉड को छोटे पार्ट में डिवाइड करना मतलब एक सिंपली पॉइंट मास बन जाना। लेकिन इस बार प्लेट है तो प्लेट को आप डिवाइड करने जाओगे तो आप ऐसे एक रॉड कंसीडर कर लो, ये लो, मतलब आप ऐसा एक रेक्टेंगल कंसीडर कर लो, भाई rod itself is a rectangle undoubtedly बच्चों। तो आप ऐसे काम कर लो, काम आसानी से हो जाएगा। जिस शेप की बॉडी है उसी शेप का पार्ट कंसीडर करो। रॉड थी, छोटा सा पॉइंट मास लिया, लेकिन अगर प्लेट थी तो आप छोटी सी पतली सी रेक्टेंगल था तो पतला सा रेक्टेंगल मान लीजिए। अगर आपके पास में रॉड है तो आप पॉइंट मास मान लीजिए। अभी आगे चल के हम लोग और भी अलग अलग शेप देखेंगे, उससे आपको ये पिक्चर और क्लियर हो जाएगी। जिस शेप की बॉडी है, जिस शेप की बॉडी है उस तरह का मास कंसिडर करो। अगर रॉड है तो पॉइंट, अगर प्लेट है तो आप फिर बच्चों उस केस में प्लेट यानी कि एक पतली सी रेक्टेंगल मतलब एक पतली सी रॉड एज्यूम कर लीजिए, काम जल्दी हो जाएगा।